नमस्कार दोस्तों, अट्ठाईस तारीख को जो आप लोगों का एग्ज़ाम हुआ था आई सी आर वाला में, उसमें बहुत सारे कैंडिडेट को सेंटर पे से ही आप लोगों को वापस आना पड़ा। उसका तीन प्रमुख कारण था। जो सबसे पहला कारण था दोस्तों वो है आप लोगों के लिए आधार कार्ड। वैसे ये नियम आपको दो हज़ार बीस से ही लागू है, ना कि सिर्फ आई सी ए आर बल्कि जितना भी एग्ज़ाम होता है आप लोगों को रेलवे का, सी टेट का, जितना भी ऑनलाइन एग्ज़ाम होता है सब में ये नियम लागू है। पहले आप लोग का आधार कार्ड जो है वो आप लोग को ई स्कैन आधार कार्ड जो है वो आप लोग को वहाँ पर में एक्सेप्ट कर लिया जाता था, लेकिन अब जो है ये नियम चेंज हो गया है। होता ये है दोस्तों, क्योंकि जो आधार कार्ड है उसका जो दोस्तों बार कार्ड होता है वो बहुत ही ज़्यादा ब्लर हो जाता है, जिसके कारण जो है दोस्तों उसको रिजेक्ट कर दिया जाता है, आधार कार्ड को एक्सेप्ट नहीं किया जाता है। और बहुत सारे कैंडिडेट जो हैं दोस्तों वो अपना आईडी प्रूफ में आधार कार्ड लेकर के गए, लेकिन उनका जो वहाँ पे बार कोड था वो इतना ज़्यादा ब्लर था कि उनको रिजेक्ट कर दिया गया और ई स्कैन आधार कार्ड को एक्सेप्ट नहीं किया गया। देखिए दोस्तों, अगर आप लोगों के पास गवर्नमेंट वाला आधार कार्ड है तब तो आप लोगों के लिए सही है, आप लोग लेकर के जा सकते हैं। बहुत सारे सेंटर में रिजेक्ट करता है, बहुत सारे सेंटर में आपको ले भी लेता है, तो ये आपको प्रमुख कारण है। इसीलिए अगर आप लोग दूसरा आईडी प्रूफ है तो वो लेकर के जाए, नहीं तो अगर आप लोग आधार कार्ड लेकर के जाते हैं तो जो एकदम स्पष्ट दिखता हो या तो आपको गवर्नमेंट के द्वारा इश्यू किया गया हो वो वाला आधार कार्ड लेकर के जाए। वहीं आप लोगों को दूसरा रीजन है, वहीं पे दोस्तों आप लोगों का दूसरा रीजन है आपको जो कोविड डिस्क्लेमर जो फॉर्म है वो वाला, बहुत सारे स्टूडेंट कोविड डिस्क्लेमर फॉर्म को ले जाना भूल गए हैं, जिनके कारण उनको एग्जाम सेंटर से वापस आना पड़ा, क्योंकि उसको जीरोक्स करा करके उसको वहाँ पर में भर करके अप्लाई करना पड़ता है। और बहुत सारा ऐसा सेंटर था जहाँ पर मैं आपको अगल बगल में कोई भी जीरोक्स का आप लोग को सुविधा नहीं था। जब एंट्री का समय हुआ उस समय में उसको पता चला कि कोविड डिस्क्लेमर जो है वो ज़रूरी है। तो देखिए दोस्तों, आप लोग कोविड डिस्क्लेमर वाला जो है फॉर्म वो भर के जरूर ले जाइएगा, साथ में दो फोटोकॉपी भी जरूर ले जाइएगा। अगर आप लोग नहीं ले जाएंगे तो आप लोगों को भी रिजेक्ट कर सकता है। दोस्तों ये अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, नहीं अच्छा लगा है डिसलाइक कीजिए। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।